Hello dear student, how are you. आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को इंग्लिश के लिए छह नंबर दे करके जाने वाला हूं। जी हां, सही सुन रहे हैं, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर नहीं, छह नंबर मैं आप लोगों को आज सिखा करके जा रहा हूं। आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में सिखाने वाला हूं कि आप लोगों का इंग्लिश का जो एग्जाम सात फरवरी या आठ फरवरी को है, उसके लिए किसी भी पैसेज का आप किस तरीके से notes making और summary writing बना सकते हैं। बेसिकली notes making आपके एग्जाम में हर साल जो है वो पांच से छह नंबर का पूछता था। इस साल के मॉडल पेपर को देखें तो छह नंबर, तीन नंबर का notes making और तीन नंबर का जो है वो summary writing, यानी टोटल छह नंबर का जो है आपको सेकंड पैसेज से क्वेश्चन पूछेगा। बहुत सारे स्टूडेंट बहुत ज्यादा जो है वो notes making को लेकर के डरते हैं, क्योंकि एग्जैक्ट उन्हें notes making क्या होता है, notes making किस तरीके से करना चाहिए और notes making से किस तरीके से आप फुल ऑन फुल मार्क्स ला सकते हैं, वही स्टूडेंट लोगों को नहीं आता है। टेंशन का कोई बात नहीं है, हम आपके साथ हैं, डरने का क्या है बात। हम आप लोगों को इंग्लिश में सब कुछ पढ़ा चुके हैं। ये लास्ट टॉपिक होगा जो notes making और summary writing हम आप लोगों को आज बताएंगे। और आप लोगों के मॉडल पेपर में जो पैसेज दिया है सेकंड पैसेज, उसी पैसेज को लेते हुए हम आप लोगों को बताएंगे कि दुनिया का कोई भी पैसेज अगर आपके सामने रख दे, कोई भी पैसेज दुनिया का अगर आपके सामने रख दे और बोले उसका कि उसके notes making और summary writing बनाओ, एकदम आप बेझिझक पूरा बिंदास होकर के आप notes making और summary writing बना दोगे। अगर आपका इंग्लिश बहुत मजबूत है तो ठीक है, अगर इंग्लिश में आपको कुछ नहीं आता, इंग्लिश में अगर आप बहुत वीक हैं तो भी इसमें आपको कोई फर्क नहीं पड़ता है, उतना डिटेल्ड में और एकदम आसानी से आप लोगों को बताएंगे। ठीक है, अब हम आप लोगों को पहले बताते हैं कि notes making और summary writing होता क्या है। देखो, ये हम लोगों का इस साल का जो आप लोगों का पैसेज दिया है, ये पैसेज है, इस पैसेज को भी हम लोग आगे करेंगे, इसी पैसेज से सब चीज बताएंगे। लेकिन पहले हम लोग ये डिस्कस कर लेते हैं कि भाई notes making और summary writing है क्या। समरी के बारे में हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे इसी वीडियो में आगे। पहले बात करते हैं notes making का। देखो, notes making का मतलब सिंपल है कि एक बहुत बड़ा पैसेज आपको दिया रहेगा, उस पैसेज को लिखते हुए आपको हेडिंग और सब हेडिंग बनाना है। एक बहुत बड़ा पैसेज देगा, उस पैसेज को देखते हुए आपको हेडिंग और सब हेडिंग बनाने के लिए बोला जाएगा। यही कहलाता है notes making. आपको बस ध्यान रखना है कि आपको किस तरीके से हेडिंग बनाना है और ध्यान रखना है कि किस तरीके से आपको सब हेडिंग बनाना है, ताकि आप एग्जैक्ट और बहुत ही आसानी तरीके से जो है वो notes making कर पाओ। अब notes making करने का अपना एक फॉर्मेट होता है, अपना एक तरीका होता है कि जब आप हेडिंग, सब हेडिंग या इवन आप अगर टाइटल भी बनाते हो तो वो किस तरीके से बनता है, उसका एक पैटर्न होता है। पहले उस पैटर्न को समझ लो, ठीक है। चलो भाई, यहाँ पे हम लोग लिख रहे हैं, आप भी इस तरीके से लिख लेना। हाँ, notes making, notes making. अब ध्यान से समझना, जब आप एग्जाम में notes making करोगे तो आपको करना क्या होगा, notes making करते समय इस तरह से एक डॉट डाल देना। डॉट डालने के बाद आप यहाँ पे कैपिटल लेटर में या तो फिर स्मॉल लेटर में ही लिख देना notes making.
क्या बना रहे हो आप? नोट्स बना रहे हो। ठीक है सर जी, अच्छी बात है। अब जब कभी भी नोट्स बनाते हैं तो हेडिंग और सब हेडिंग होता है। अब हेडिंग और सब हेडिंग क्या होता है हम बताएंगे। सबसे पहले हम लोग जो है कम से कम तीन हेडिंग और उसके अंदर तीन तीन सब हेडिंग बनाएंगे। अब ये बनता कैसा है देखो, तो जब हम लोग पहला हेडिंग बनाएंगे तो यहाँ पे पॉइंट नंबर वन डालेंगे और यहाँ पे हम लोग हेडिंग लिखेंगे, अपना कॉपी में लिखेंगे यहाँ पे हम लोग हेडिंग, क्या लिखेंगे हेडिंग, यहाँ पे डॉट देंगे और इसके अंदर में, इसके अंदर में हम लोग कम से कम तीन सब हेडिंग लिखेंगे। और किस तरीके से, हेडिंग के ठीक नीचे अंदर करके, यानी अंदर साइड में हम लोग यहाँ पे पुट करेंगे 1.1, यानी पहला हेडिंग का पहला सब हेडिंग 1.1, पहला हेडिंग का पहला सब हेडिंग। और यहाँ पे हम लोग क्या पुट करेंगे उसका, यहाँ पे हम लोग पुट करेंगे उसका सब हेडिंग। हम सब बताएंगे हेडिंग सब हेडिंग कैसे बनता है, सब बताएंगे। फिर यहाँ पे पहला हेडिंग का दूसरा सब हेडिंग 1.2 और फिर यहाँ एक और सब हेडिंग हम लोग लिखेंगे, सब हेडिंग। क्लियर है। अब सिमिलर इसी तरीके से हम लोग 1.3 लिखेंगे और इसका भी हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे भाई, सब हेडिंग लिखेंगे। हम क्या बोल रहे हैं, हम बोल रहे हैं कि एक हेडिंग लिखेंगे और उसका कम से कम तीन सब हेडिंग थोड़ा अंदर करके, हो गया। ये तो एक ही हेडिंग है। इसी तरीके से हम लोगों को क्या करना है भाई, तीन हेडिंग बनाना है। तो यहाँ पे फिर हम लोग इसी के सीधा में टू लिखेंगे और यहाँ पे हम लोग हेडिंग पुट करेंगे हेडिंग, यानी ये बेसिकली क्या हुआ, हम लोगों का दूसरा हेडिंग हुआ। क्लियर है सर जी। इसमें भी तो ये दूसरा का पहला सब हेडिंग बनेगा, तो ठीक उसका सीधा 2.1 लिखेंगे, यानी दूसरा हेडिंग का पहला सब हेडिंग। यहाँ पे भी हम लोग क्या पुट करेंगे सर जी, सब हेडिंग हम लोग पुट करेंगे। ठीक है। इसके बाद फिर हम लोग यहाँ लिखेंगे 2.2, यानी कि दूसरा हेडिंग का दूसरा सब हेडिंग। फिर हम लोग यहाँ पे पुट करेंगे सब हेडिंग, सब हेडिंग। फिर हम लोग यहाँ लिखेंगे 2.3, यानी दूसरा का तीसरा सब हेडिंग। हम लोग यहाँ पे लिखेंगे सब हेडिंग। हो गया। देखो अब हम लोग क्या कर लिए, दो हेडिंग बना लिए। हम लोगों को कम से कम तीन हेडिंग बनाना होगा। ठीक है, चलो इसको थोड़ा सा नीचे करेंगे। हर चीज कॉपी पेन निकाल करके नोट डाउन करते जाना साथ साथ। फिर यहाँ पे सीधा सीधा पॉइंट नंबर टू पुट करेंगे, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे एक हेडिंग, ठीक है, डॉट देंगे और फिर इसके अंदर हम लोग जो है वो तीन सब हेडिंग हम लोग इसके अंदर क्या करेंगे, डाल देंगे। ठीक है, यानी तीसरा का पहला ये होगा, तीसरा का पहला सब हेडिंग हो गया। फिर हम लोग लिखेंगे यहाँ पे तीसरा का दूसरा सब हेडिंग और फिर हम लोग लिखेंगे तीसरा का तीसरा सब हेडिंग। क्लियर है सर जी। इस तरीके से आप चाहें तो तीन से ज्यादा भी हेडिंग बना सकते हैं, लेकिन हम बोलेंगे नहीं, तीन से ज्यादा हेडिंग आप लोग नहीं बनाना, कम से कम तीन हेडिंग और उसके अंदर में आप लोग कम से कम तीन तीन सब हेडिंग बनाओगे।
इतना बना लेने के बाद क्या करना, अगर आपको क्वेश्चन में अगर आपको टाइटल मांगेगा तो ये बना लेने के बाद आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप चाहें, अगर चाहें तो आप यहाँ पे जो है उसका टाइटल मेंशन कर सकते हो। टाइटल के लिए हम हमेशा प्रेफरेंस करेंगे कि अगर टाइटल का नाम आपको रखना भी होगा तो आप ऊपर में टाइटल लिख देना, लेकिन उसका नाम पुट मत करना, नाम जो है वो बाद में पुट करना। क्यों और कैसे हम बताएंगे आगे, ठीक। इसके बाद क्या होता है कि आप ये जो हेडिंग लिखे हैं या जो आप सब हेडिंग किए हैं, यानी बेसिकली आप ये जो नोट्स बनाए हैं, यही चीज कहलाता है आपका notes making. यानी एक पूरे पैराग्राफ के अंदर का आपको मेन मेन चीज को नोट्स में लिखा जाता है। अगर आप एक पैराग्राफ पढ़े हैं, एक पेज का, दो पेज का, तीन पेज का, तो आपको उस पैराग्राफ का मेन मेन चीज को हेडिंग और सब हेडिंग बना करके लिखा जाता है। इससे ज्यादा और कुछ नहीं होता है। एक्चुअल में हेडिंग और सब हेडिंग जो होता है वो उस पैराग्राफ के बारे में डिटेल्ड जानकारी बताता है कि कोई इंसान अगर मान लो कि पूरा पैराग्राफ ना पढ़ना चाहे तो उस छोटे से notes making को देख करके वो उस पैराग्राफ के बारे में मोटा मोटी चीजों को जान सकता है, ठीक है। अब जब आप notes making कर लोगे, यानी जब आप ये नोट्स बना लोगे, तब आपको क्या करना होगा, की एब्रीविएशन बनाना होगा। अब आप बोलोगे कि सर की एब्रीविएशन क्या है, तो देखो की एब्रीविएशन ना आप दो तरीके से बना सकते हो। पहला तरीका, जब आप की एब्रीविएशन बनाओगे तो डायरेक्ट हेडिंग लिख देना की एब्रीविएशन और बना देना। दूसरा तरीका होता है की एब्रीविएशन बनाने का कि अगर आपको मान लो की एब्रीविएशन बनाना है तो आप देखो ये ऑप्शनल है, लेकिन की एब्रीविएशन अगर बनाना चाहे तो आप क्या करोगे, इस तरीके से क्या करोगे, एक बॉक्स खींच लेना। क्या खींच लेना, एक बॉक्स खींच लेना और इसके अंदर आप जो है वो की एब्रीविएशन को बनाना। हम बोल रहे हैं ये बॉक्स खींचना कंपलसरी नहीं है, आप चाहे तो बिना बॉक्स खींचे भी की एब्रीविएशन लिख सकते हो, लेकिन हम बोल रहे हैं कि अगर आपको की एब्रीविएशन लिखना है तो आप बॉक्स के अंदर लिखोगे, ठीक है। हम लोग यहाँ पे हेडिंग पुट करते हैं की एब्रीविएशन। क्या लिखेंगे हम लोग, की एब्रीविएशन, एब्रीविएशन। अब देखो बहुत सारे स्टूडेंट को ऐसे हो सकता है कि की एब्रीविएशन का स्पेलिंग दिक्कत हो, तो क्वेश्चन में एक एब्रीविएशन वर्ड्स लिखा हुआ रहता है। अगर ये लिख पाए तो ठीक, अगर ये नहीं लिखना चाहें तो आप इसके जगह लिख सकते हैं मेन पॉइंट्स। यानी की एब्रीविएशन मतलब एक्चुअल में होता है शॉर्ट फॉर्म। हम अभी बस एग्जाम्पल के लिए सिर्फ आपको बता रहे हैं। सपोज कर लो अगर आपको ब्रदर, ब्रदर को शॉर्ट में बोलना है तो आप ब्रदर को शॉर्ट में क्या बोलोगे, ब्रो। ब्रो लिख के डॉट, तो ये ब्रो जो है वो किसका शॉर्ट फॉर्म है, ब्रदर का। तो यानी ब्रदर का एब्रीविएशन हो गया ब्रो। क्लियर है। इसके बाद जैसे हम लोग बोलते हैं I can't do it, can't, तो उसको हम लोग बोलते हैं सी ए एन, इस तरीके से लिखते हैं। इसका मतलब होता है can not. क्या होता है इसका मतलब, can not. Important, important को लिखते हैं I am P. तो ये जो है I am P, ये किसका एब्रीविएशन है, यानी किसका शॉर्ट फॉर्म है, तो ये शॉर्ट फॉर्म है हम लोगों का इंपॉर्टेंट का। किसका, इंपॉर्टेंट का। समझ में आ रहा है। इसके बाद मान लो कि अगर हम लोग बायोलॉजी लिखते हैं तो बी आई ओ बायो, तो ये हम लोग का किसका शॉर्ट फॉर्म हो गया, बायोलॉजी का शॉर्ट फॉर्म हो गया। समझ में आ रहा है। इकोनॉमिक्स लिखते हैं तो उसको लिखते हैं हम लोग इको, तो इससे हम लोगों का क्या बनता है, इकोनॉमिक्स।
मेरी बातें समझ में आ रही है? की एब्रीविएशन का मतलब होता है मेन पॉइंट, और ये मेन पॉइंट कैसे बनता है? आप जो नोट्स बनाए हैं, नोट्स के अंदर आपको जो जो पॉइंट्स दिखेगा उस पॉइंट्स को आपको शॉर्ट करके लिख देना है। यही होता है की एब्रीविएशन। क्लियर? इतना जब हो गया आपका, बस notes making आपका हो गया खत्म। notes making में बेसिकली क्या आता है, हेडिंग, सब हेडिंग आता है। कम से कम आपको तीन हेडिंग लिखना है, उसके अंदर कम से कम तीन तीन सब हेडिंग लिख देना है। अगर आप दो भी लिखोगे तो काम चल जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप टाइटल चाहे तो लिख सकते हैं, अगर क्वेश्चन में टाइटल बोलेगा तो टाइटल लिख सकते हैं, अगर छोड़ना है तो छोड़ सकते हैं। इसके बाद की एब्रीविएशन को आप ट्राई करना बॉक्स के अंदर लिखने का, और कम से कम छह, कम से कम पांच से छह की एब्रीविएशन लिखना, बहुत ज्यादा लिखने का जरूरत नहीं है। कम से कम पांच से छह अगर आप की एब्रीविएशन यानी short form main main point लिख दिए तो आपको एग्जाम में फुल ऑन फुल मार्क मिल जाएगा, ठीक है। अब हम आगे आप लोग को प्रैक्टिस करवाएंगे कि की एब्रीविएशन किस तरीके से लिखा जाता है। सब चीज समझ में आ गया? ठीक है सर, नोट्स हो गया तीन नंबर का खत्म। अब हम लोग जानते हैं कि summary writting क्या होता है और summary writting आखिरकार बनाया किस तरीके से जाता है। summary writting देखो, अब ये summary writting क्या होता है और किस तरीके से बनाया जाता है समझना। summary writting का मतलब है कि आप अगर एक पैसेज को पढ़े हो, अगर कोई पैसेज बहुत ज्यादा बड़ा है तो आपको summary writting में उस पे, उस पैसेज को छोटा करके, जितना ज्यादा छोटा हो सके उतना छोटा करके आपको उस पैसेज के बारे में डिटेल में बताना होता है। यही कहलाता है summary writting. मान लो, सपोज कर लो कि आप एक मूवी देखने के लिए गए और आप कोई मूवी देख करके आए, सपोज कर लो आप थ्री इडियट्स मूवी देख करके आए, ठीक है, तीन घंटे का कोई मूवी देख के आए, थ्री इडियट्स मूवी। अब मान लो जब आप तीन घंटा का मूवी देख के आए और हम आपको अगर उस मूवी के बारे में पूछेंगे कि बताओ तो उस मूवी में क्या हुआ, कैसे हुआ, क्या क्या हुआ उस मूवी में, तो क्या आप हमको उस मूवी के बारे में पूरा तीन घंटा एक्सप्लेन करोगे? नहीं सर, बिल्कुल नहीं। कितना एक्सप्लेन करोगे? ज्यादा से ज्यादा हमको तीन से पांच मिनट या दस मिनट, लगभग हमको आप पांच से दस मिनट के अंदर अंदर उस पूरा मूवी के बारे में डिटेल में बता दोगे। और आप हमको उस मूवी के बारे में जो बताओगे वो किस तरीके से बताओगे? स्टार्टिंग का कुछ पार्ट बताओगे मूवी का, बीच का कुछ पार्ट बताओगे मूवी का, और लास्ट का कुछ पार्ट बताइएगा मूवी का। और यही चीज बता करके मूवी को कर दिए खत्म। हमको मोटा मोटी मूवी के बारे में पता चल गया। और लास्ट में जब हम उस फिल्म को देखने जाएंगे तो एग्जैक्ट हमको वही पता चलेगा जो आप बताए थे। स्टार्टिंग में कुछ कुछ चीज बताए थे वो देखे, बीच का कुछ कुछ चीज बताए थे वैसे ही हुआ, लास्ट का कुछ कुछ चीज बताए थे वही हुआ। यही चीज कहलाता है summary writting. दो तरीके से summary writting लिखा जा सकता है। पहला, जिन लोगों का इंग्लिश बहुत मजबूत है, जो लोग इंग्लिश में एकदम अच्छे हैं, जैसे कोई स्टूडेंट है जो सीबीएसई बोर्ड से आए हैं या किसी अदर बोर्ड से आए हैं या जो jac board में भी हैं, उन लोगों का इंग्लिश बहुत ज़्यादा मजबूत है। अगर इंग्लिश में आप अच्छे हैं, अगर आप नोट्स को, अगर आप पूरे पैराग्राफ को अपने तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हो छोटा करके, तो कर देना।
पहला तरीका। और दूसरा, अगर आपको इंग्लिश बहुत कमजोर है या आप पैसेज को छोटा नहीं कर पा रहे हो, तब summary writting करने के लिए एक महागुरु मंत्र बता दे रहे हैं आपको। समरी बनाते समय पैसेज जो दिया रहेगा, पैसेज <coughs> पैसेज जो दिया रहेगा, पैसेज के ऊपर का कुछ पार्ट लिख देना समरी में, पैसेज का बीच का पार्ट कुछ लिख देना और पैसेज का लास्ट का कुछ सेंटेंस लिख देना। summary writting आपका बन गया। अराउंड summary writing जो है आपका 60 से 80 से लेकर के 100 वर्ड्स के बीच आपको पूछेगा। कुछ नहीं करना है, जो पैसेज रहेगा उसका स्टार्टिंग का कुछ सेंटेंस लिख देना, उसका बीच का कुछ सेंटेंस लिख देना, उसका लास्ट का कुछ सेंटेंस लिख देना, आपका summary writting बन जाएगा। बस याद रखना, पैसेज में जो आपको अगर कोई स्पेशल डेट्स वगैरह मेंशन किया है तो समरी में डेट्स को लिख देना। ऐसे करने से आपको जो है वो समरी में पूरा का पूरा नंबर मिल जाएगा, आपका नंबर नहीं कटेगा। क्योंकि क्वेश्चन जब आप पढ़ते हो तो ऊपर में हमेशा लिखा रहता है कि स्टूडेंट्स को अपने शब्दों में आंसर देना है। तो भाई आप पैसेज को पढ़ के जिस तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हो आप उसको कर देना, उतना कोई रॉकेट साइंस नहीं है ना उतना आप लोगों को डरना है। क्लियर? पैसेज सिखा दिए क्या होता है, किस तरीके से होता है, एक बार रिवीजन करते हैं और डायरेक्ट हम लोग क्वेश्चन पे जाते हैं। जब कभी भी notes making बोलेगा तो क्या करेंगे, notes making करते समय हेडिंग लिख देंगे पहले, notes making, notes making जब कभी भी करने बोलेगा सर जी, एक मिनट, हाँ इसका थोड़ा कलर चेंज करें, हाँ जब कभी भी notes making बोलेगा तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग लिखेंगे notes making, उसके बाद सबसे पहले पॉइंट नंबर वन डाल के हम लोग पहला हेडिंग लिखेंगे, हेडिंग लिखे, उसके अंदर नीचे में हम लोग सब हेडिंग लिखेंगे और कम से कम तीन सब हेडिंग लिखेंगे। जैसे पहला हेडिंग का 1.1, 1.2, 1.3, इस तरीके से तीन सब हेडिंग लिखे। उसी तरीके से पॉइंट नंबर टू डालेंगे हेडिंग टू का, उसके अंदर तीन सब हेडिंग लिखेंगे 2.1, 2.2, 2.3। इसके बाद हम लोग डालेंगे हेडिंग थ्री, उसके अंदर लिखेंगे 3.1, 3.2, 3.3। इसके बाद हम लोग चाहें तो हम लोग उसका क्या लिख सकते हैं, टाइटल हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग क्या लिखेंगे भाई, की एब्रीविएशन लिखेंगे। ट्राई करना की एब्रीविएशन को आप बॉक्स के अंदर लिखो, नहीं भी लिखते हैं कोई फर्क नहीं पड़ता है। की एब्रीविएशन क्या होता है, तो जो नोट्स बनाते समय में यहाँ जो हम लोग हेडिंग सब हेडिंग जो हम लोग यहाँ पे यूज किए हैं उसका short form, heading sub heading जो हम लोग यूज किए हैं उसका शॉर्ट फॉर्म ही हम लोगों का क्या कहलाता है, की एब्रीविएशन कहलाता है। वो लिखेंगे। की एब्रीविएशन हो जाने के बाद हम लोग क्या पुट कर सकते हैं, हम लोग क्या लिखेंगे उसका समरी। समरी दो तरीके से बताएं, जिसका इंग्लिश अच्छा है वो अपने शब्दों में अगर करना चाहे तो कर लेना, और जिसका इंग्लिश अच्छा नहीं है या जो कमजोर है या समझ में नहीं आ रहा है क्या करे, कुछ नहीं करना, पैराग्राफ का कुछ पार्ट ऊपर का, कुछ पार्ट बीच का, कुछ पार्ट लास्ट का करके summary writing बना देना। क्लियर आया समझ में? चलो अब हम लोग समय नहीं गवाते हैं, अब हम आप लोगों को डायरेक्ट इस साल का जो मॉडल पेपर आया था उस मॉडल पेपर में हम लोग डिटेल में जो है वो notes making करना सीखेंगे, ठीक है। चलो।
ये रहा इस साल का पैसेज। हम आप लोगों को इस पूरे पैसेज का जो है वो मोटा मोटी चीज हम आप लोगों को बता दे रहे हैं, ठीक है, क्योंकि उतना ज्यादा समय तो नहीं है पढ़ने का। हाँ, मोटा मोटा चीज सुन लो। इस पूरे पैसेज में एग्जैक्ट में बताया ये गया है कि हम लोगों को जो नेचुरल रिसोर्सेस होते हैं, यानी कि जैसे पेड़ पौधे हुए, प्लांट्स हैं, ट्रीज हैं या जो एनिमल्स हैं, उन लोगों को हम लोगों को संरक्षण करके रखना चाहिए। कंजर्वेशन यानी कि संरक्षण करके रखना चाहिए। क्यों? क्योंकि पेड़ पौधे और जो जानवर होते हैं वो हमारे इकोबायोलॉजिकल सिस्टम का, हमारे फूड चेन का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। क्योंकि पेड़ पौधे से हम लोगों को ऑक्सीजन मिलता है, पेड़ पौधे से हम लोगों को लकड़ी मिलता है, पेड़ पौधे से हम लोगों को आ, साग सब्जी मिलता है, पेड़ पौधे से हम लोगों को मेडिसिन मिलता है और भी काफ़ी सारा चीज़ जो है हम लोगों को पेड़ पौधे से मिलता है। हमारे इकोबायोलॉजिकल सिस्टम, हम लोगों के एग्जिस्टेंस के लिए, हम लोगों के जिंदा रहने के लिए पेड़ पौधे और जानवरों का होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। जिस तरह से हम लोग पेड़ पौधे पे निर्भर करते हैं, उसी तरीके से पेड़ पौधा जो है वो जानवरों पे या जो जानवर जो है वो पेड़ पौधे पे निर्भर करते हैं और दोनों एक दूसरे से इंटरलिंक होते हैं। पेड़ पौधा और जानवर जो है वो दोनों एक दूसरे पे डिपेंड करते हैं। इन दोनों में से अगर कोई भी एक चीज को हम लोग हटा दे, सपोज कर लो अगर पेड़ हट गया, पेड़ खत्म कर दे तो जानवर नहीं बचेगा, अगर जानवर खत्म कर दे तो पेड़ पौधा नहीं बचेगा। सेम वैसा ही अगर पेड़ पौधा खत्म हो गया तो हम लोग नहीं बचेंगे, हम लोग नहीं बचेंगे तो शायद हो सकता है कुछ नहीं बचे। इसलिए हम लोगों को नेचुरल रिसोर्सेज को जो है वो बचा करके रखना चाहिए या सही तरीके से जो है वो पेड़ पौधे को यूज करना चाहिए। हमारे पूरे इकोबायोलॉजिकल सिस्टम के लिए जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर पेड़ पौधा नहीं होगा तो ढंग से बारिश नहीं होगी, पेड़ पौधा नहीं होगा तो कोई भी चीज़ जो है वो अच्छे तरीके से नहीं चल पाएगा। आज हम लोग अपने स्वार्थ के लिए जो है हम लोग जो है अंधाधुंध पेड़ पौधे को काट रहे हैं, जिसके वजह से ग्लोबल वार्मिंग जैसा प्रॉब्लम देखने को मिलता है और इससे हम लोगों का पूरा इकोसिस्टम जो है, पूरा का पूरा हम लोगों का जो इकोबायोलॉजिकल सिस्टम है, फूड चेन है, वो पूरा तरीके से जो है वो अस्त व्यस्त हो चुका है। हम लोगों को हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स वगैरह रोपना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा जो है इन चीज़ों को प्रोटेक्ट करके रखना चाहिए। नेचुरल रिसोर्सेज को सेव करके रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे तो कई सारे नेचुरल रिसोर्सेज ऐसे हैं जो शायद कभी खत्म ना हो, लेकिन हम लोग ये जो अंधाधुन उन सब का यूज कर रहे हैं, इतना ज़्यादा मात्रा में जो नेचुरल रिसोर्सेज को यूज कर रहे हैं, हो सकता है आने वाले समय में कुछ नेचुरल नेचुरल रिसोर्सेज जो है वो हम लोगों के लिए बचे ही ना, क्योंकि कई नेचुरल रिसोर्सेज या तो हम लोग खत्म कर चुके हैं या कई नेचुरल रिसोर्सेज खत्म होने के कगार पे है। हम लोगों को सही तरीके से उसका जो है यूज करना चाहिए, अदरवाइज ये हमारे पूरे इन्वायरमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा डेंजर और घातक हो सकता है। यानी पूरा मोटा मोटी फूड चेन, रेन फॉरेस्ट, आपका animals, plants, trees, natural resources, उन सब के बारे में बताया गया है। क्लियर सर जी? ठीक है। अब आप पढ़ोगे, पढ़ने के बाद मोटा मोटी आपको यही सारा चीज इस पूरे समरी से जो है वो पता चलेगा। हम लोगों के खुद के जीने के लिए पेड़ पौधे जानवरों का होना बहुत ज्यादा जरूरी है, मोटा मोटी यही बोलना है।
अब जब हम लोग इसका अब नोट्स बनाएंगे तो नोट्स कैसे बनाएंगे, देखो इस तरीके से ये क्वेश्चन है कि आपको नीचे में यहाँ पे वो क्वेश्चन टेली करेगा बनाने के लिए। देखो क्वेश्चन नंबर 39 दिख रहा है, देखो यहाँ पे ये क्या लिख रहा है, on the basis of your reading, आपने जो पढ़ा उसके आधार पे, of the above passage make a notes on it, इसके ऊपर क्या बनाओ, नोट्स। नोट्स मतलब वही हेडिंग और सब हेडिंग। You may use headings, आपको क्या यूज करना है, यूज कर सकते हैं आप हेडिंग्स को, सब हेडिंग्स को यूज कर सकते हैं, एंड एब्रीविएशन, तीन चीज का यूज आप कर सकते हैं, हेडिंग, सब हेडिंग और की एब्रीविएशंस, अभी हम बताएंगे। चलो हो गया, अब हम लोग इसका डायरेक्ट जो है वो बनाने स्टार्ट करते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर कितना था सर जी, 39 था ना। हम्म जी, देखो आते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर हम लोगों का क्या है, 39। हम लोग यहाँ पे हेडिंग पुट कर सकते हैं 39, और हम लोग इसका क्या बना रहे हैं, notes making. ठीक, तो हम लोग यहाँ पे हेडिंग में लिखेंगे notes making. अच्छा से समझना, क्योंकि एक बार अगर आप लोग समझ गए तो आप लोगों को बस दो तीन पैराग्राफ, दो तीन पैसेज को प्रैक्टिस कर लेना है। देखो यही पैसेज पूछा ऐसा जरूरी नहीं है, बहुत कम चांस होता है कि मॉडल पेपर में जो पैसेज दिया वही दे दे, ना के बराबर देता है। ठीक है, तो आपको एक दो और पैसेज को प्रैक्टिस कर लेना है इसी टाइप का। हेडिंग लिख लिए, मतलब notes making हेडिंग आ गया। अब सबसे पहले हम लोग यहाँ पे पॉइंट नंबर 1 डाल के यहाँ पे क्या लिखेंगे, एक हेडिंग। हेडिंग का मतलब होता है, थोड़ा सा इसको हम साइड लिखते हैं, यहाँ पे हम लोग पॉइंट नंबर 1 डाल के इसका क्या लिखेंगे, हेडिंग। हेडिंग का मतलब होता है कि अब हमको इसके लिए एक अच्छा सा कोई हेडिंग लिखना है। तो देखो अब हेडिंग कैसे लिखा जाता है, तो हमेशा ट्राई करना कि आपको जो पैसेज देगा उस पैसेज का स्टार्टिंग पार्ट में ही आपको हेडिंग मिल जाएगा। हर, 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 हर पैसेज में एक दो पैराग्राफ जो रहेगा उसमें से आपका 100% हेडिंग बनेगा। देखो आपको हेडिंग बनाना हम सिखाते हैं अभी। देखो जी पैसेज देखना, हाँ ये जो पहला पैसेज है यानी पहला जो पैराग्राफ है, देखो इससे हम लोग हेडिंग बनाते हैं। क्या बोल रहा है, there are a number of reasons why we must conserve the world's plants and animals. ऐसा लाखों रीजन है, बहुत सारा ऐसा रीजंस है जिसके वजह से हम लोगों को पेड़ पौधे को बचा के रखना चाहिए। तो देखो यहीं से किस तरीके से हम अभी बनाते हैं, देखो इसका हेडिंग हम लोग यहाँ पे हेडिंग बना सकते हैं कन्वर्जन ऑफ। देखो ये बोल रहा है ना, हम बहुत सारा रीजन है जिसके वजह से हम लोगों को पेड़ पौधे और जानवरों को क्या करना चाहिए, बचाना चाहिए। हम हेडिंग में यही लिखेंगे conversion of plants and animals, या हेडिंग लिखेंगे कन्वर्जन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, आपको जो अच्छा लगे। या आप लिख सकते हैं reason of save plants and trees and animals, आपको जो हेडिंग लिखना है लिखो। हम लिख रहे हैं conversion of, conversion of natural resources. देखो लिखते हैं।
यहाँ पे लिख रहे हैं हम लोग conversion of natural resources, conversion of natural resources. पेड़ पौधे यानी प्राकृतिक चीजों को संरक्षण करना जरूरी है। क्यों जरूरी है? अब इसके अंदर हम लोगों को सब हेडिंग लिखना है। तो यहाँ देखो हम लोग ठीक अंदर करके यहाँ पे पॉइंट नंबर 1.1 डाल के देखो सब हेडिंग लिखेंगे कि क्यों जरूरी है पेड़ पौधे को बचाना। यह भी सेंटेंस के अंदर से निकलेगा। देखो किस तरीके से सेंटेंस के अंदर से निकलेगा, हर चीज सेंटेंस के अंदर से निकलेगा। देखो बोल रहा है plants are essential for our own survival. पेड़ पौधे हमारे जिंदा रहने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। इसी चीज को देखो कॉपी मारेंगे अभी, plants are essential for our own survival, ठीक है, essential for our own survival. देखो इसी चीज को लिखते हैं हम लोग, इसी चीज को लिखते हैं, उसी चीज को क्या लिखते हैं यहाँ पे, plants are essential for our own survival. हम लोगों के खुद के जिंदा रहने के लिए पेड़ पौधे का होना जरूरी है। अब देखो हम ऐसे लिख रहे हैं, आपको ऐसा नहीं लिखना है, कोई बात नहीं, मत लिखना, आप अपने शब्दों में चाहे तो आप इसको लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक हो गया। अब इसी तरीके से हम लोग पॉइंट नंबर 1 का 2 डालेंगे, यानी पहला हेडिंग का सब हेडिंग। तो देखो अब फिर पैसेज के अंदर ऐसे मिलेगा, उसी में से आगे ढूंढते हैं, देखो मिलेगा और पॉइंट। बोल रहा है only they can use the sun energy to make food. सिर्फ वही है जो क्या कर सकते हैं, सन एनर्जी का यूज कर सकते हैं, क्या बनाने के लिए, पेड़ पौ-, आ, भोजन बनाने के लिए। Only they use sun energy to food cook. तो आप चाहे तो इस चीज को लिखो या लिख सकते हैं so plants are the vital first link in the food chain. Food chain का इंपॉर्टेंट पार्ट है। देखो इसको लिखते हैं, आपको शुरू वाला मन करे शुरू वाला लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। हम चलो सेकंड वाला लिखते हैं। यहाँ पे लिख रहे हैं important, important part of food chain, important part of food chain, food chain का इंपॉर्टेंट पार्ट है। ठीक, इसके बाद एक और सब हेडिंग लिख देंगे 1.3 करके। देखो एक और सब हेडिंग लिखते हैं, चलो आओ सब हेडिंग ढूंढो क्या बनता है भाई। आगे बोल रहा है one of the by product of the food making process in plant oxygen. Low ji, plants हम लोगों को क्या देता है, ऑक्सीजन देता है, ऑक्सीजन देता है। तो चलो मेन, सबसे मेन पॉइंट तो यही है कि पेड़ पौधे से हमें ऑक्सीजन मिलता है। तो यहाँ पे लिखते हैं plants, plants gives us oxygen, लो जी, प्लांट्स हमको क्या देता है? ऑक्सीजन देता है। हो गया, एक हेडिंग के अंदर तीन सब हेडिंग बन गया। क्लियर? अब हम लोगों को कम से कम ऐसे ही तीन हेडिंग और उसके अंदर आप दो दो सब हेडिंग भी चाहे तो लिख सकते हैं, लेकिन ट्राई करना तीन तीन लिखे, ठीक है। देखो ये स्टार्टिंग में थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होगा आपको, क्योंकि हम सिखा रहे हैं, लेकिन बिलीव मी अगर आप इस चीज को समझ गए तो दुनिया का कोई भी पैसेज आपको दे दे, आप हेडिंग और सब हेडिंग एकदम इजी से बना लोगे, बच्चा का खेल बन जाएगा आपके लिए, ठीक है। चलो एक हो गया। अब इसी तरीके से हम लोग पॉइंट नंबर टू डाल के दूसरा हेडिंग और सब हेडिंग ढूंढेंगे। तो चलो अब दूसरा हेडिंग हम लोग सेकंड पैराग्राफ से ढूंढते हैं। पहला पैराग्राफ खत्म हो गया, सेकंड पैराग्राफ से ढूंढो। देखो भाई ये है हम लोगों का सेकंड पैराग्राफ, या चलो इतना बड़ा तक ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो सेकंड पैराग्राफ में क्या बोल रहा है, animals needs plants in order to survive but plants also needs animal, यानी कि प्लांट्स और एनिमल्स दोनों एक दूसरे के लिए जरूरी हैं। तो ये हेडिंग बना सकते हैं। तो देखो इसी चीज को हम लोग हेडिंग बनाते हैं, हेडिंग बनाते हैं both plants and animals are essential, both plants and animals are necessary लिखते हैं, ठीक है, N E C E double S A R Y, necessary for each other. दोनों ही पेड़ पौधा और प्लांट दोनों ही एक दूसरे के लिए क्या है, जरूरी है। अब इसमें हम लोग फिर क्या पुट करेंगे, 2.1, यानी कि सेकेंड हेडिंग का पहला सब हेडिंग। क्लियर। अब प्लांट्स और एनिमल्स एक दूसरे के लिए जरूरी है, ये हम लोग ऊपर में पढ़े, तो हम लोग इसी चीज को अभी फिर से यहाँ कॉपी मार देते हैं। हम लोग लिखते हैं, चलो ना, plants and animals are depends on each other. Plant और एनिमल्स दोनों एक दूसरे पे डिपेंड करते हैं। हो गया। अब हम लोग इसमें फिर डालेंगे 2.2, यानी दूसरा का दूसरा सब हेडिंग। अब चलो हम लोग इसको यहां से ढूंढते हैं, आगे क्या बोल रहा है पैसेज पे। तो देखो आगे पैसेज पे हम लोगों को बोल रहा है all animals and plants are bound together in direct in delicately balance community of ecosystem. दोनों ही इकोसिस्टम का क्या है, इंपॉर्टेंट पार्ट है, इंपॉर्टेंट पार्ट है इकोसिस्टम का। तो चलो इस हेडिंग को हम लोग लिख देते हैं यहाँ पे, इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ इकोसिस्टम, यहाँ लिख देते हैं हम लोग important, important part of ecosystem. दोनों ही इकोसिस्टम का क्या है, इंपॉर्टेंट पार्ट है। फिर पॉइंट नंबर 2.3 करके हम लोग लिखेंगे। अब देखो आगे क्या बोल रहा है क्वेश्चन पे, हम्म, आगे क्वेश्चन पे बोल रहा है the removal of just one species can drastically alert a whole, alter a whole ecosystem. अगर एक को हटाएं तो दूसरा जो है वो इकोसिस्टम को बर्बाद कर देगा, यानी किसी भी चीज को हम लोग जो है वो हटा नहीं सकते हैं, इन दोनों में से किसी को नहीं हटा सकते हैं। तो पॉइंट नंबर 2 करके हम लोग लिख देंगे वी।
Can not remove anyone, हम लोग जो हैं वो किसी को भी हटा नहीं सकते। क्लियर है सर जी, कोई दिक्कत नहीं है। लो हो गया, सेकंड पैराग्राफ से भी हेडिंग सब हेडिंग बन गया। अब आते हैं हम लोग इसका तीसरे में, अब आते हैं हम लोग पॉइंट नंबर थ्री पे, एक और हेडिंग और सब हेडिंग ढूंढते हैं, और ये हम लोग ढूंढेंगे थर्ड पैराग्राफ से या लास्ट पैराग्राफ से ढूंढो, जहां से मन करे ढूंढो। इसी तरीके से आपको एक और पैराग्राफ है, देखो हम वो भी बता दे रहे, ठीक है। चलो देखो लास्ट पैराग्राफ में आते हैं, सपोज कर लो ये वाला लास्ट पैराग्राफ में आ गए, लो जी आ गए। चलो लिखते हैं इस पैराग्राफ में क्या बोल रहा है, another important reason for for preserving wild life is that is a potentially inexhaustibles natural resources. हम लोगों को उसको बचा के इसलिए रखना चाहिए क्योंकि वो ऐसा चीज है जो खत्म होने वाला नहीं है, ठीक है। तो इसको हम लोग हेडिंग लिख सकते हैं इन इन इनएग्जिटेबल नेचुरल रिसोर्सेस। देखो इस हेडिंग को लिखते हैं हम लोग, ठीक है। यहां हम लोग हेडिंग बना रहे हैं, क्या बोला गया था जी, इन इनहाउजिटेबल नेचुरल रिसोर्सेस। हो गया सर जी। अब इसके अंदर हम लोगों को हेडिंग हो गया, अब सब हेडिंग बनाना है तो 3.1 डाल के बना देंगे इसके अंदर हम लोग सब हेडिंग। अब देखो सब हेडिंग में ये क्या बोल रहा है, क्यों जरूरी है, तो देखो आगे ही क्वेश्चन में वो मेंशन करेगा साफ साफ कि क्यों जरूरी है। बोल रहा है you use many plants and animals to supply us with food, materials and chemicals. लो जी, बहुत सारे पेड़ पौधे और जानवर ऐसे हैं जिनसे हमें खाना, कुछ मटेरियल्स और जड़ी बूटी और कुछ केमिकल चीज भी मिलता है। तो देखो इसी चीज को हम लोग लिख देते हैं कि इतना सारा चीज हम लोगों को मिलता है, तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं we gets food comma materials and chemicals chemicals chemicals. हो गया, आगे लिखने का जरूरत नहीं है, हो गया। अब इसी तरीके से पॉइंट नंबर थ्री का पॉइंट नंबर टू, आगे रेन फॉरेस्ट का भी जिक्र किया है, हम बता दे रहे हैं, हम उसको लिख सकते हैं इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट फॉर रेन, बारिश के लिए पेड़ पौधा का होना बहुत जरूरी है। और आप चाहे तो लिख सकते हैं आगे it is important for our, it is important for our ecosystem. इसके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, हमारे इकोसिस्टम के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। हो गया।
इससे ज्यादा लिखने का आपको कोई जरूरत नहीं है। तीन हेडिंग बनाए, उस हेडिंग के अंदर हम लोग तीन तीन क्या किए, सब हेडिंग करके बना दिए। थोड़ा हैंडराइटिंग मेरा गंदा होता है, लैपटॉप में लिखने में बड़ा दिक्कत होता है, इसलिए थोड़ा सा मैनेज आप लोग कर लेना। तो इस तरीके से हेडिंग सब हेडिंग बन गया। इसके बाद अगर मान लो आपको सपोज कर लो आपको अगर इसका टाइटल रखने का मन हुआ तो आप इसका टाइटल यहाँ पे रख सकते हो। अब देखो ये जो पूरा का पूरा जो, देखो टाइटल रहा लास्ट में रखने का क्या फायदा है, इस पूरे नोट्स में या इस पूरे पैसेज में अगर आप देखो तो सिर्फ और सिर्फ नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में बोल रहा है। तो आप अगर चाहें तो आप इस चीज को भी जो है आप इसका हेडिंग में लिख सकते हैं कन्वर्जन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, या चाहे तो आप हेडिंग में इसको लिख सकते हैं, लिख, लिख सकते हैं importance of plant and animals, लिख सकते हैं आप, आ, इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ इकोसिस्टम, या लिख सकते हैं plants and animals are essential for food chain. आपको जो हेडिंग जो टाइटल लिखना है आप टाइटल को लिख सकते हो, ठीक है, हो गया। अब हम लोग का सबसे इंपॉर्टेंट चीज भाई क्या लिखना है हम लोगों को इसमें, की एब्रीविएशन। तो बोले थे की एब्रीविएशन के लिए आप चाहे तो टेबल बनाना या चाहे तो नहीं बनाना, हम इसको टेबल बना करके लिख रहे हैं की एब्रीविएशन को, ठीक है। चलो अब की एब्रीविएशन हम कहां से ढूंढेंगे, पहले हेडिंग यहां पे लिख देते हैं। आओ पहले क्या कर रहे हैं, हेडिंग यहां पे लिख रहे हैं की एब्रीविएशन, की एब्रीविएशंस। अब देखो इसको हम कहीं दूसरे जगह से ढूंढने नहीं जाएंगे की एब्रीविएशन को, हम ऊपर जो notes making किए हैं ना उसी से देखो सब की एब्रीविएशन मिलेगा। आपको बस चीजों को देखना है और एक बार प्रैक्टिस कर लेना है कि किसको आप छोटा करके बता सकते हो। तो देखो तो ये सबसे पहले हमको देखो तो यहाँ पे आ, ये देखो तो बहुत सारा चीज मिलेगा यहाँ पे। देखो एक सबसे पहले देखो ये कहाँ गया जी, हाईलाइटर कहाँ है, देखो सबसे पहले यहाँ पे देखो तो ये इंपॉर्टेंट दिख रहा है, इंपॉर्टेंट इसको हम लोग शॉर्ट करके लिख सकते हैं आईएमपी। तो देखो हम लोग की एब्रीविएशन में इंपॉर्टेंट को डाल रहे हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट को कैसे लिख सकते हैं हम लोग, आईएमपी। ये किसका की एब्रीविएशन है, इंपॉर्टेंट का। तो यहां लिखेंगे ये किसका की एब्रीविएशन है, इंपॉर्टेंट का। उसी तरीके से और ढूंढो, बहुत सारा मिलेगा। देखो ये इकोसिस्टम आपको यहीं पे दिख रहा है, ये देखो भाई ये इकोसिस्टम आपको यहीं पे दिख गया, इसको हम लोग लिख सकते हैं शॉर्ट फॉर्म में इको एस वाई एस। ये फुल फॉर्म किसका होगा, एब्रीविएशन किसका होगा, ये इकोसिस्टम का, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन में कहीं पे कांट था, क्या था कांट, ये किसका की एब्रीविएशन है, ये की एब्रीविएशन होता है कैन नोट। उसी तरीके से आपको बहुत सारा की एब्रीविएशन मिलेगा। देखो यहां आपको दिख गया, क्या दिख गया भाई, केमिकल। तो आप केमिकल का की एब्रीविएशन लिख सकते हो, केमिकल का की एब्रीविएशन सी एच ई, ये किसका की एब्रीविएशन है हमारा, केमिकल का।
केमिकल का, ठीक है। उसके बाद आगे और ढेरों आपको की एब्रीविएशन मिलेगा, देखो ना अभी देखते हैं, देखो बहुत सारा की एब्रीविएशन आपको मिलेगा आगे। कन्वर्जन देखो, कन्वर्जन इसका की एब्रीविएशन मिलेगा, नेचुरल इसका की एब्रीविएशन, एसेंशियल इसका की एब्रीविएशन, देखो सबका लिखते हैं। कन्वर्जन, कन्वर्जन मिला था ना हम लोगों को, कन्वर्जन को लिख सकते हैं C O N V E R V, ये होता है कन्वर्जन का, कंजर्वर, कंजर्वेशन, कंजर्वेशन। इसके बाद क्या मिला था, नेचुरल, तो नेचुरल का एन ए टी, ये हम लोगों का नेचुरल का होता है N A T U R A L, natural का। फिर एसेंशियल मिला था E N S T L, ये होता है हम लोगों का एसेंशियल का E double S E N T I A N. इसी तरीके से आप लोगों को बहुत सारा, अच्छा और एक खास चीज आपका ये था ना, आ, बा-, बायो, बायो भी तो था ऊपर में, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं बायोलॉजी, बायो को क्या लिख सकते हैं, बायोलॉजी। तो इसी तरीके से आपको जो है वो की एब्रीविएशन लिखा जाता है। क्लियर है? बस आपको एक दो क्वेश्चन में आपको प्रैक्टिस कर लेना है कि किस तरीके से हेडिंग और सब हेडिंग बनाना है। पहला पैसेज, पहला पैराग्राफ पैसेज का पहला सेंटेंस, पहला पैराग्राफ में मिल जाएगा, सेकंड में मिलेगा, तीसरा में मिलेगा। बस आपको क्या करना है ना, एक दो बार इसको आप प्रैक्टिस कर लेना। आपके पास कोई भी गेस पेपर है या कोई भी बुक है आपके पास, आप उससे एक दो बार प्रैक्टिस कर लेना। नहीं होता है तो हमको बोलना TELEGRAM पे, हम आप लोगों को जो है वो एक्स्ट्रा जो है वो क्वेश्चंस दे देंगे। ठीक है, आया समझ में? अब हम लोग इसका देखते हैं कि notes making किस तरीके से बनता है। notes making का मतलब सिंपल है, notes making के लिए कुछ नहीं करना। इसके बाद नीचे में क्वेश्चन नंबर डाल देना, जैसे क्वेश्चन नंबर 40 पे है summary writting, हिंदी में लिख देना क्या, summary writting, हेडिंग लिख देना summary writting, और कुछ नहीं करना यहाँ पे। पैसेज का कुछ सेंटेंस ऊपर से चुरा लेना, कुछ सेंटेंस बीच से चुरा लेना, कुछ सेंटेंस लास्ट से चुरा लेना, और जो है वो आप चाहे तो आप बना देना आपका सॉरी, और चाहे तो आप उसका क्या करना, चाहे तो आप उसका इस तरीके से जो है आप उसका notes making को, आ, सॉरी summary writting को जो है वो बना देना। आया समझ में? summary writing अगर आप अपने वन ओन वर्ड पे लिख पाए तो ओके, नहीं लिख पाए तो थोड़ा सा बीच से, थोड़ा थोड़ा ऊपर से, थोड़ा बीच से, थोड़ा लास्ट से करके बना देना। 80 से 100 वर्ड्स में आपको summary writing में नंबर मिल जाएगा। बस आप लोगों को जो है वो प्रैक्टिस करना है। ठीक है, यही हम लोगों का notes making और summary writing का काम होता है। अगर आप इतने चीजों को समझ गए, एक दो क्वेश्चन में अगर आप प्रैक्टिस कर दिए तो दुनिया का कोई भी आपको notes making बोल दे, आप आंख मूंद करके notes making को बना दोगे, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। आया समझ में? और बाकी का जो भी, और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जो भी स्टूडेंट ऐसे हैं जो अभी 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 जो है हमारे चैनल से जुड़ रहे हैं, उन सबका धन्यवाद, सबका thank you कि आप लोग इतना ज्यादा प्यार और सपोर्ट दिखा रहे हैं। और बहुत सारा स्टूडेंट का जो है हम कमेंट का रिप्लाई नहीं दे पा रहे यूट्यूब में, उसके लिए हम सॉरी बोलते हैं, क्योंकि बहुत ज्यादा वर्कलोड बढ़ गया है, कई सारे सब्जेक्ट्स को पढ़ाना पड़ रहा है। और TELEGRAM में आप लोगों को तक का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, आपके जितने भी सब्जेक्ट हैं, अकाउंटेंसी हो गया, बिजनेस स्टडी हो गया, ईटीपी हो गया, इंग्लिश हो गया, कंप्यूटर साइंस हो गया, बिजनेस मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स बीएमटी हो गया, सबका 2018 तक का PYQs previous year question paper हम पीडीएफ दे दिए हैं। साथ ही साथ हम आप लोगों के लिए जो है हंड्रेड हंड्रेड एमसीक्यू का टेस्ट सीरीज भी हम आप लोगों को दे दिए हैं और भी काफी सारा चीज हम आप लोगों को टेलीग्राम पे देते रहेंगे। तो जो student Rahul commerce academy Telegram channel को नहीं ज्वाइन किए हैं, ज्वाइन कर लो, क्योंकि उसके अंदर आपको जो है वो सारा चीज हम प्रोवाइड कर रहे हैं और एक रुपया भी आपसे जेब से खर्च करने का जरूरत नहीं है। बस जो भी आप लोगों के लिए हम कर सकते हैं, हम सब चीज आप लोगों के लिए कर रहे हैं। बस आप लोगों को मन लगा करके जो है वो पढ़ना है और जिस तरीके से आप लोग सपोर्ट दिखा रहे हैं उसी तरीके से आप लोगों को सपोर्ट दिखाते चलना है, ठीक है। चलो, वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और किसी को अगर प्रैक्टिस करने के लिए कोई पैसेज चाहिए तो कमेंट करके बोलना, हम प्रैक्टिस करने के लिए ग्रुप पे जो है पैसेज आप लोगों को दे देंगे। टेलीग्राम चैनल का ग्रुप का लिंक नीचे कमेंट बॉक्स पे पिन कर देंगे, वहां से आप उसको ज्वाइन कर लेना, ठीक है। चलो जी, बाय, टेक केयर।